इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप call forwarding kaise band kar sakte ho। तो दोस्तों, जब भी कोई भी हमारे mobile में call forwarding चालू कर देता है तो हमारे पास कोई भी कॉल नहीं आता है, वो कॉल दूसरे नंबर पे जाता है जो नंबर call forwarding में पड़ा होता है। तो अगर आपके भी mobile में किसी ने call forwarding चालू कर दिया है या फिर आपने ही चालू किया है तो कैसे बंद करोगे, यही इस video में मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए video को शुरू करते हैं। अगर आपको ये video पसंद आए तो video को लाइक करिएगा, चैनल पर पहली बार आओ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो देखो दोस्तों, call forwarding band करने के लिए यानी call forwarding हटाने के लिए इस video में मैं आपको दो तरीके बताऊंगा। एक ना एक तरीके से आप call forwarding band कर सकते हो। ओके, तो ये तरीके हंड्रेड परसेंट काम करेंगे, आपके फ़ोन में call forwarding बंद हो जाएगा। तो पहला तरीका, सबसे पहले आप अपने फ़ोन में डायल पैड ओपन करेंगे, जहां से आप कॉल वगैरह करते हैं। ये डायल पैड, मैं डायल पैड ओपन करता हूं। डायल पैड ओपन करने के बाद आपको नीचे एक, अ, थ्री डॉट का आइकन मिल जाएगा, ये वाला। तो अभी आप यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। तो जैसे आप थ्री डॉट पे क्लिक करते हो, यहाँ पे आपको एक सेटिंग्स का आइकन मिल जाएगा, ये वाला। तो आप सेटिंग्स पे क्लिक करना। चलिए मैं सेटिंग्स पे क्लिक करता हूँ। जैसे आप सेटिंग्स पे क्लिक करते हो, इसमें आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा call forwarding सेटिंग्स का। ओके, तो ये आप देख सकते हो। तो आप call forwarding सेटिंग्स पे क्लिक करना, तो इस पर क्लिक करना है। तो जैसे आप क्लिक कर देते हो, यहाँ पे ऐसा ऑप्शन आएगा। आपके फ़ोन में अगर दो सिम पड़े होंगे, दोनों सिम आ जाएंगे। अगर आपके दोनों सिम पे call forwarding चालू है तो आप देख लीजिएगा एंड वन बाई वन करके दोनों पे बंद कर लीजिएगा। तो, अ, मेरे जियो सिम पे call forwarding चालू है और मैं अभी जियो पे क्लिक करता हूँ। तो आप अपने सिम पे क्लिक करना। उसके बाद में आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे, वॉइस मिल जाएगा, वीडियो मिल जाएगा। तो आप सिंपल वॉइस पे क्लिक करना। जैसे आप वॉइस पे क्लिक करते हो, उसके बाद में यहाँ पे आपको मिल जाएगा फॉरवर्डिंग ऑल कॉल्स एंड ये मोबाइल नंबर है। तो अभी आप इस पर क्लिक करना। जैसे आप क्लिक कर देते हो, यहाँ पे आपको वो मोबाइल नंबर दिख जाएगा जिस नंबर पे call forwarding किया गया है। मतलब कि आपके पास कोई भी कॉल करता है तो वो कॉल आपके पास नहीं आता है, बल्कि वो कॉल इस नंबर पे जाता है जो नंबर यहाँ पर आपके mobile में पड़ा होगा। तो अभी देखो, call forwarding बंद करने के लिए नीचे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा टर्न ऑफ का आइकन, ये आप देख सकते हो। तो आप टर्न ऑफ पे क्लिक करना। तो जैसे आप क्लिक कर देते हो, यहाँ पे ऑफ हो जाएगा call forwarding. यहाँ पे देख सकते हो सभी में ऑफ ऑफ है। बस ये ऑफ ऑफ आपको जैसे ही दिखे आप समझ लेना कि call forwarding बंद हो चुका है। तो अभी यहाँ पे call forwarding बंद हो गया, आपको सिंपल बैक आना है। अगर आपकी वीडियो भी कॉल ट्रांसफर है तो आप वीडियो पे क्लिक करके भी बंद कर लेना। ओके, तो आप दोनों सिम पे वन बाई वन करके चेक कर लेना और आप इस प्रकार से call forwarding बंद कर लीजिएगा। तो ये तो रहा पहला स्टेप और इस प्रकार से आप call forwarding बंद कर सकते हो। तो चलिए अब मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूँ call forwarding बंद करने का। तो उसके लिए आप अपने फ़ोन में सिंपल डायल पैड को ओपन करे रखेंगे। तो हो सकता है कि आपके mobile में यहाँ पे ये थ्री डॉट का ऑप्शन ना मिले या फिर सेटिंग्स के अंदर आपको call forwarding का ऑप्शन ना दिखे। तो अब आप इस दूसरे तरीके को अप्लाई करिएगा और call forwarding बंद हो जाएगा।
तो दूसरा तरीका क्या है, इसके लिए सिंपल आपको एक कोड डायल करना है। आप जैसे ही कोड डायल करोगे तुरंत call forwarding बंद हो जाएगा। आप कोड से भी call forwarding बंद कर सकते हो। तो कोड में आपको क्या टाइप करना है ये मैं, मैं आपको बताता हूँ। तो कोड में आपको टाइप करना है double hash two one hash, ये आप देख लीजिएगा, double hash two one hash. इस कोड को आपको अपने सिम से डायल कर देना है। तो जैसे कि मैं यहाँ पे डायल कर दिया, तो जैसे आप डायल कर देते हो आपके सामने ऐसा ऑप्शन आ जाएगा call forwarding इरेज सक्सेसफुल। तो जैसे ही इरेज का ऑप्शन आता है आप ओके पे क्लिक करना, अभी आपके फ़ोन से call forwarding हट गया। ओके, तो इस प्रकार से भी आप call forwarding बंद कर सकते हो। तो ये बिल्कुल इजी तरीका है, है ना। तो मैंने आपको दो तरीका बता दिए, आप वन बाई वन करके जिस तरीके से भी आपके मोबाइल में call forwarding बंद हो जाता है आप बंद कर लीजिएगा। ओके, जैसे ही आप अभी call forwarding बंद करोगे, अब आपके पास कोई भी कॉल करेगा वो कॉल आपके पास ही आएगा और किसी के पास नहीं जाएगा। तो इस प्रकार से आप call forwarding अब बंद कर सकते हो, हटा सकते हो। अगर आपको ये video पसंद आई हो video को लाइक करिएगा, चैनल पर पहली बार आओ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। चलिए आज की इस video को यहीं पे एंड करते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।